फ्रेंड्स कैसे हो आप लोग? तो फ्रेंड्स आज इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं कि आप कैसे digital ration card download कर सकते हो जो 2024 का है, न्यू तरीके से और न्यू Ration Card download होने वाला है। तो कैसे क्या करना है सब कुछ दिखाऊंगा और सभी स्टेट के लोग इस Ration Card को डाउनलोड कर सकते हैं। तो प्रोसेस को आप ए टू जेड देख लीजिए और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करके रखिए ताकि फ्यूचर में जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो फ्रेंड्स चलिए वीडियो की स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स प्रोसेस को करने के लिए आपको प्ले स्टोर ओपन कर लेना है। तो प्ले स्टोर ओपन करके सर्च बार में आपको सिंपली टाइप कर देना है उमंग। तो उमंग टाइप करके सर्च कर दीजिए तो ये जो एप्लीकेशन है इस एप्लीकेशन आपको दिख जाएगा। तो इस एप्लीकेशन को आप इंस्टॉल कर लीजिए। इंस्टॉल करने के बाद फिर ओपन कर लीजिए। मेरा ऑलरेडी इंस्टॉल है तो मैं डायरेक्ट ओपन कर रहा हूं। तो ओपन करने के बाद फ्रेंड्स इस टाइप से शो हो जाएगा। तो फ्रेंड्स अगर आप ऑलरेडी रजिस्टर्ड हो तो इसमें आपका मोबाइल नंबर और एम पिन देकर आप लॉगिन कर सकते हो। और अगर आप रजिस्टर्ड नहीं हो तो नीचे आपको मिलेगा रजिस्टर्ड here, तो इस ऑप्शन में आपको क्लिक करना है। तो क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स इस टाइप से शो हो जाएगा। इसमें आपका मोबाइल नंबर एंटर करना है, टिक बॉक्स में टिक करना है, फिर आपको रजिस्टर कर लेना है। तो रजिस्टर करने के बाद फिर आप लॉगिन कर सकते हो। तो लॉगिन here का ऑप्शन में मैं क्लिक कर देता हूं। तो क्लिक करने के बाद फिर मोबाइल नंबर इधर एंटर करने के बाद फिर एम पिन एंटर करना है, फिर लॉगिन का ऑप्शन में क्लिक करते ही लॉगिन हो जाता है। इस तरीके से शो हो जाता है। तो फ्रेंड्स देखिए इसमें एक ऑप्शन शो हो रहा है आपको नीचे, देखिए न्यू बोल के लिखा हुआ है। तो ये जो ऑप्शन है न्यू डिजी लॉकर, तो इस ऑप्शन में आपको क्लिक कर देना है। तो क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स इस टाइप से आएगा। फिर से आपको इधर साइन अप या लॉगिन करना है। अगर आपके पास आईडी है तो आप लॉगिन कर सकते हो, अगर नहीं है तो साइन अप का ऑप्शन दिया गया है तो इसमें जाके आपको साइन अप करना है। तो मैं साइन अप का ऑप्शन में क्लिक कर देता हूँ। तो क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स इस टाइप से शो हो जाएगा। तो फ्रेंड्स देखिए जिसका भी Ration Card आपको डाउनलोड करना है उनका डिटेल से आपको इधर साइन अप करना है। जैसे कि मोबाइल नंबर एंटर कर देना है उनका, जो आधार कार्ड के साथ लिंक है, फिर उनका नाम इधर एंटर कर देना है, फिर डेट ऑफ बर्थ इधर एंटर करना है, फिर जेंडर इधर एंटर करना है, फिर यूजर नेम। तो कोई भी एक यूजर नेम आपको चूज करना है। सपोज आपका नाम है रवि किशन, तो आप इधर यूजर नेम रवि 12345 इस टाइप से रख सकते हो। फिर आपको एक पिन बना लेना है, फिर कंफर्म पिन करना है, फिर आपको साइन अप का ऑप्शन में क्लिक कर देना है, तो आप साइन अप हो जाओगे, फिर आप लॉगिन कर सकते हो। तो साइन अप प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद फिर आप इसमें लॉगिन कर लीजिए। तो लॉगिन कैसे करेंगे, तो लॉगिन का ऑप्शन में जाएंगे, जाने के बाद आपका मोबाइल नंबर एंटर कर देंगे या यूजर नेम एंटर कर देंगे, फिर आपको एम पिन जो है एम पिन इधर एंटर कर देंगे। एंटर करने के बाद फिर जो टिक बॉक्स है टिक बॉक्स में आप टिक करेंगे, फिर साइन इन के ऑप्शन में क्लिक करेंगे, फिर आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को इधर एंटर कर देना है। एंटर करके फिर आपको साइन इन के ऑप्शन में क्लिक कर देना है, फिर आप साइन इन हो जाओगे और आपको इस तरीके से इंटरफेस शो हो जाएगा। तो फ्रेंड्स इसमें आपको बहुत सारा ऑप्शन दिखेगा।
तो इधर आपको ऑप्शन मिलेगा जो फर्स्ट वाला सर्च डॉक्यूमेंट्स, तो इसी ऑप्शन में ही आपको क्लिक कर देना है। तो क्लिक करने के बाद इसमें आपको सिंपली टाइप करना है ration card. तो ration card टाइप करके सर्च करेंगे तो इस टाइप से शो हो जाएगा और सभी स्टेट का वन बाय वन आपको शो होगा। देख सकते हो फर्स्ट है गुजरात का, फिर है वेस्ट बंगाल का, फिर है मेघालय का, फिर है त्रिपुरा का। आपको नीचे जितना भी जाते रहेंगे आपको इस तरीके से स्टेट वाइज दिखते रहेगा। तो जो भी आपका स्टेट है उस स्टेट में क्लिक कर देना है। अगर आपका स्टेट का नाम नहीं शो हो रहा है तो ration card आसाम या ration card Bihar, ration card Uttar Pradesh, इस हिसाब से आप सर्च करेंगे तो शो हो जाएगा। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो, मैं आपको वन बाय वन दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स ये आप देख सकते हो ये है आसाम का, इस टाइप से दिखेगा और सभी स्टेट का अलग अलग होता है थोड़ा, लेकिन प्रॉब्लम नहीं है, आप सभी स्टेट का इसमें से डाउनलोड कर सकते हो। हो गया ये आसाम का। फिर अगर आपको बिहार का देखना है आप देख सकते हो, देखिए बिहार का है, इसमें जस्ट आपका डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, फिर आपका ration card नंबर सेलेक्ट करना है, गेट डॉक्यूमेंट्स में जाएंगे, आपका ration card download हो जाएगा। फिर इधर आप देख सकते हो उत्तर प्रदेश का है, इसमें भी आपको सेम आपका ration card नंबर एंटर करना है, डिस्ट्रिक्ट चूज करना है, गेट डॉक्यूमेंट्स पे जाएंगे तो आपका ration card download हो जाएगा। तो मैं आपको एक ration card download करके दिखाता हूँ जो है आसाम का। देखिए इस टाइप से शो होता है। इसमें क्या क्या देना है, head of the family name, जो फैमिली का हेड है उनका नाम देना है, ration card में जो है उसी तरह से ही। फिर आपको फादर नेम देना है, फिर देना है डेट ऑफ बर्थ का ईयर ओनली, फिर आधार कार्ड का लास्ट फोर डिजिट नंबर देना है, फिर ration card नंबर इधर एंटर करना है, फिर आपको डिस्ट्रिक्ट चूज कर लेना है, फिर जो टिक बॉक्स है टिक बॉक्स में टिक करके फिर गेट डॉक्यूमेंट्स का ऑप्शन में क्लिक कर देना है। तो क्लिक करते हैं फ्रेंड्स इस टाइप से शो हो जाएगा। तो इधर आप देख सकते हो ration card record added successfully, यानी आपका जो ration card है वो ऐड हो चुका है। फिर आपको इधर एक ऑप्शन मिलेगा डाउनलोड पीडीएफ का, तो डाउनलोड पीडीएफ में क्लिक करके आप डाउनलोड भी कर सकते हो और व्यू भी आप कर सकते हो। तो फ्रेंड्स देखिए इस तरीके से आपका ration card शो हो जाएगा। इसमें आपका कितना फैमिली मेंबर्स है, क्या आपका डिटेल्स है और इसमें ग्रीन टिक हुआ रहेगा, फिर आपको क्यूआर कोड मिलेगा, मतलब सब कुछ जेन्युइन तरीके से और सब कुछ सही तरीके से आप इस तरीके से आपका ration card को डाउनलोड कर सकते हो। तो फ्रेंड्स देखिए जो ration card है सभी स्टेट के लिए होगा, सभी स्टेट के लोग इस ration card को डाउनलोड कर सकते हैं और इस ration card से कोई भी काम आप कर सकते हो। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलेंगे और एक न्यू वीडियो के साथ। Thank you.